आज की इस video का टॉपिक है दोस्तों कि current और voltage में सबसे पहले क्या flow होता है, पहले current flow होती है कि पहले voltage flow होता है। अगर आप इस पूरी video को देखते हैं तो इस प्रश्न का जवाब आप अच्छे से समझ जाएंगे। यह प्रश्न दोस्तों interview में भी पूछ लिया जाता है कि पहले current आया कि पहले voltage, पहले क्या चीज़ आती है। तो अगर आप पूरी video को देखिएगा तो लास्ट में आप interview में आपको क्या जवाब देना है इस चीज़ को आप अच्छे से समझ जाएंगे। देखिए, हमारे पास एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एक बैटरी है, ठीक है, ये हमारी एक बैटरी है पॉजिटिव नेगेटिव। अब इस बैटरी में अगर हम कोई लोड, ये हमारा लोड हो गया, बल्ब है मान लीजिए, इस बल्ब लोड बैटरी में यदि हम एक बल्ब को इस तरह से जब तक नहीं जोड़ते हैं किसी बल्ब को या किसी लोड को, हम ये लोड है हमारा, इसमें हम जब तक नहीं जोड़ते हैं तब तक इसमें ना current का flow होता है और ना ही voltage का, दोनों में से किसी चीज़ का flow नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हम इसके साथ एक लोड को कनेक्ट कर देते हैं बैटरी के साथ में, तो सबसे पहले हमारा क्या चीज़ flow होता है, इसमें बैटरी में voltage होता है हमारा। जैसे आप जानते हैं ना, वोल्ट कहा जाता है कि बैटरी हमारी 12 वोल्ट की बैटरी है, तो मतलब 12 वोल्ट जो है इसमें flow होने लगता है इस बल्ब में। और जब बल्ब में flow होने लगता है तो होता क्या है कि इसके अंदर मान लीजिए यह एक हमारा कंडक्टर है, इस कंडक्टर में बहुत ढेर सारे दोस्तों इलेक्ट्रॉन होते हैं जो स्वतंत्र अवस्था में इधर उधर flow करते रहते हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर, कोई इलेक्ट्रॉन इधर, तो ये अलग अलग दिशा में ये flow होते रहते हैं। लेकिन जैसे ही हम voltage, जो बैटरी का जो voltage है वह किसी हम बल्ब के ऊपर अप्लाई करते हैं तार के माध्यम से, तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में flow होने लगते हैं इस तरह से। तो जैसे ही हम लोड को कनेक्ट करते हैं तो जो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो सीधी दिशा में flow होने लगते हैं। वो कैसे flow होते हैं कि जो बैटरी में जो voltage होता है उस voltage की वजह से जो प्रेशर होता है, तो आप जानते हैं कि voltage को हम प्रेशर भी कहते हैं, तो प्रेशर की वजह से जो इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह है वो जिस तरफ प्रेशर ज़्यादा होता है, कि जैसे यह हमारा मान लेते हैं हम, ये हमारा तार है, ठीक है, इस तरह से flow होने लगता है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर हमने ये बल्ब लगा रखा है और बैटरी का टर्मिनल ये है, तो यहाँ से जो जो जब सप्लाई flow होगी तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन है वो सीधी दिशा में, उसी दिशा में जिधर साइड में voltage का flow है उसी दिशा में इलेक्ट्रॉनों का flow होने लगता है। पर जो हमारा current होता है वह उल्टी दिशा में flow होता है, मतलब अगर इलेक्ट्रॉन इस दिशा में flow हो रहे हैं तो current हमारा उल्टी दिशा में flow होता है। तो इससे यह सिद्ध हो जाता है कि जो हमारा current होता है वह बाद में flow होता है, बाद में उसका अस्तित्व आता है। सबसे पहले हमारा voltage का अस्तित्व आता है कि जब हम बैटरी से किसी भी बल्ब को या किसी लोड को जब हम जोड़ते हैं तो सबसे पहले उस बल्ब पर voltage पहुंचता है और voltage के पहुंचने के कारण जो प्रेशर होता है voltage का, उस voltage के प्रेशर की वजह से इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होने लगता है और जब इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होता है तब जाकर के current का जन्म होता है। तो सबसे पहले आप यह चीज़ समझ लें कि पहले voltage पैदा होता है और फिर current पैदा होता है। तो अगर आपसे इंटरव्यू में इस चीज़ को पूछा जाता है कि पहले क्या चीज़ पैदा होता है, तो आप कह सकते हैं कि सबसे पहले voltage का फ्लो होता है, उसके बाद हमारा current का फ्लो होता है। क्योंकि जब voltage का फ्लो होता है उसके बाद ही current, उसमें जो हमारा कंडक्टर है उसमें इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है और जब इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है तो उसकी अपोजिट डायरेक्शन में current का फ्लो होने लगता है। तो आप इंटरव्यू में इसी चीज़ को आप बता सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह चीज़ समझ में आ गई होगी और इंटरव्यू में किस चीज़ का आप जवाब देना है वो भी आपके समझ में आ गया होगा। तो अगर दोस्तों video अच्छा लगा हो तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हो सके तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नए video के साथ। नमस्कार दोस्तों।